हेलो गाइज वेलकम टू ओर चैनल स्पीशर्मक्लासस नाव भी डिस्कॉस अबाउट राइबोनुक्लिक एसिड इस्ट्रक्चर और टाइपस एंड राइबोनुक्लिक एसिड और डियोक्सी राइबोनुक्लिक एसिड में डिफ्रेंसेस पड़ेंगे पहले देखते हैं सलमिक आर्यान और हम देखे हैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में इसके स्ट्रक्चर सांवानी रूप से आरेन्य की सरचना डिएने से काफी कुछ समानता निरूपित करती है बट विभेत की तोर पर आरेन्य होता है poly nucleotide दुआ रहा है निरμीत एक single standard होती है यह इसा की सरचना स्रंकला होती है अब हम देखते इसकी ribose sugar के बारे में जो RNA में sugar पाई जाती है उसे ribose sugar कहता है जबकि DNA में पाई जानी वाली sugar को डियोक्सी राइबोस सुगर कहते हैं राइबोस सुगर और डियोक्सी राइबोस सुगर में अंतर होता है कि राइबोस सुगर में एक ओक्सीजन एटम ज़्यादा पाये जाता है जबकि जो डियोक्सी राइबोस सुगर है उसमें एक ओक्सीजन एटम कम होता है राइबोस सूगर में कारबन नमबर 2 पर एक ओक्सिजन एटम अधिक होता है तो इसका फॉर्मूला होगा C5S10O5 जबकि डियोक्सी राइबोस सूगर में यह ओक्सिजन नहीं होगा इसकी जगए हाइड्रोजन ही रहेगा अब हम देखते हैं कि RNA में जो एडिनिन यूरेसिल और ग्वानिन साइटोसीन का जो अनुपात है वह इकवल नहीं होता है यानि यह चारगोब के नियम का पालन नहीं करता है RNA अनु में पाये जाने वाले नुकलोटाइड के बीच अंत्रा आणविक युगमन इंट्रा मोलिकुलर पेरिंग परजेंट होती है और यही है कि इसकी सिंगल स्टेंडर्ड सरचना को स्टेबिलिटी परदान करता है जो RNA की सिंगल स्टेंडर्ड जो स्टेबल रह पाती है प्रोकेरियोटिक युकेरियोटिक सेल्स में RNA की स्टेचना अलग-अलग पाय जाती है अब हम देखते हैं राइबो नुकलिक एसिड और डियोकसी राइबो नुकलिक एसिड में डिफ्रेंसेज क्या क्या डिफ्रेंस है राइबो नुकलिक एसिड और डियोकसी राइबो न नुकलिक एसिड पाया जाता है जबकि डी ओक्सी राइबो नुकलिक एसिड केंद्रक में एवं विशेश कर वहां उपस्तित क्रोमोसॉम्स में मिलता है इसकी कुछ मात्रा डी ओक्सी राइबो नुकलिक एसिड की कुछ मात्रा लवक, माइट्रो कॉंडिया और कोशिका द्र द्रवी में मिलता है और केंद्रिक वकेंद्रक द्रवी यानी नुक्लियоЬ्लाजम में ही मिलता है by just RNA होता है वो सिंगल स्टेंडरेड होता है जब कि जो DNA होता है वो डबल-णस्टेंडरेड होता है कि आ आ रहने कभी कभी ह्ष्म कुंडली तोकर हाइडरोजन बॉंड्स दुआरा जुड़ जाते हैं जबकि जो DNA की रज्जु होते हैं वो विपरित दिसा में सरपिलाकार कुंडलन परदर्शित करते हैं RNA में राइबोज सुगर पाई जाती है जबकि DNA में डियोक्सी राइबोज सुगर पाई जाती है rna में adenine, guanine, cytosine and uracil पाए जाते हैं जबकि deoxyribose sugar acid में adenine, guanine, cytosine and thymine base nitrogen bases पाए जाते हैं rna में purine वा pyramidine शारकों का समानुपाती होना आउशक नहीं है जबकि dna में purine वा pyramiden शारक समानुपाती होते हैं यानि जो DNA है वो चारगोप की नियम का पालन करता है जबकि RNA इस नियम का पालन नहीं करता है RNA अनु प्रमुक्तिया प्रोटीन संसलेशन में सक्रिय है लेकिन कुछ पादव और जन्तू वाइरसों में यह अनुवान सिक पधार्त यानि जनेरिक मैटरियल के रूप में कुछ ही वाइरसों में यह पाये जाता है और इसका RNA का काम जो प्रमुख है वो है प्रोटीन सिंतेसिस DNA मुख्य रूप से जनेटिक मैटेरियल है यह सबी सजीव सेल्स की विविन जेविव कोशी के किरियाओं की सूचनाए DNA अणों में ही समाहित होती है अब देखते RNA में शारकों की मातरा शमान नहीं होती है जबकि DNA है वहाँ शारकों की मातरा आउश्यक रूप से इक्वल होती है और मेजर डिफ्रेंस के है RNA सिंगल इस्टेंडर्ड, DNA डबल इस्टेंडर्ड RNA में यूरेसल पाया जाता है जबकि DNA में थाइमीन पाया जाता है